हेलो गाइस, जैसे कि मेरा काम है फाइनेंशियल प्रोडक्ट और फाइनेंशियल सर्विसेज के ऊपर चर्चा करना, और मेरा जो नॉलेज होगा, मेरा जो एक्सपीरियंस होगा, वही चीज़ें आप सबके साथ मेरे अकॉर्डिंग मॉडिफाई करते हुए शेयर करना। मेरे पास आज फिर से और एक लोन एप्लीकेशन आ चुका है। मैं उस जगह पर सबसे पहले लोन के लिए अप्लाई किया, थोड़ा बहुत रिसर्च किया, उसके बाद मेरा जो नॉलेज हुआ, मेरा जो एक्सपीरियंस हुआ, वही चीज़ें मैं आज आप सबके साथ शेयर करने वाला हूँ। दोस्तों ये जो एप्लीकेशन है प्ले स्टोर पर मौजूद है और एप्लीकेशन का नाम है PayRupik इंस्टेंट पर्सनल लोन, जो कि कंपनी का नाम इस जगह पर मेंशन है सैम इन्वेस्टमेंट प्राइवेट लिमिटेड। हम थोड़ा सा चलेंगे इसी एप्लीकेशन का डेवलपर कॉन्टैक्ट पर एंड ये ईमेल आईडी प्रोफेशनली बना कर रखे हैं। अभी हम थोड़ा सा नज़र डालेंगे इसी एप्लीकेशन का अबाउट सेक्शन पर। सो इस जगह पर बहुत सारा चीज़ें मेंशन है। ये जो एप्लीकेशन है इंस्टेंट ऑनलाइन के माध्यम से पर्सनल लोन प्रोवाइड करते हैं और ये आरबीआई का जो गाइडलाइन होता है उनको भी फॉलो करते हैं। मिनिमम एक हज़ार का लोन मिल ही जाएगा, जिसका टेन्योर मिनिमम 91 डेज का एंड मैक्सिमम एक साल का हो सकता है। ये एप्लीकेशन प्रोसेसिंग फ़ी लेते हैं, साथ में इसका जो इंटरेस्ट रेट है 35% पर एनम तक जा सकता है, थोड़ा बहुत कम या फिर ज़्यादा भी हो सकता है। ऐसे भी इसका जो अबाउट सेक्शन है बहुत सारा चीज़ें मेंशन है, आप लोग थोड़ा बहुत रीड कर लीजिएगा। नीचे बताया गया है कौन कौन लोन के लिए एलिजिबल है, तो हर एक इंडियन पर्सन जिसका एज 18 साल से ज़्यादा है एंड जिनके पास एक वैलिड इनकम प्रूफ है, वो लोग इसी एप्लीकेशन के माध्यम से लोन के लिए अप्लाई कर पाएंगे। नीचे कांटेक्ट करने के लिए हम लोगों को ईमेल आईडी मिल जाता है, साथ में कॉन्टैक्ट नंबर एंड ऑफिस का एड्रेस भी मिल जाता है। एंड ये जो ईमेल आईडी है प्रोफेशनली एंड खुद का नाम से रजिस्टर करके रखा है। जैसे भी हो, हम इसी एप्लीकेशन को हमारा डिवाइस पर इंस्टॉल कर लिए थे। इसी एप्लीकेशन पर अपना प्रोफाइल बनाना बहुत ही सिंपल है। मोबाइल नंबर ओटीपी के माध्यम से वेरीफाई करेंगे, उसके बाद आधार का फोटो अपलोड करेंगे, पैन कार्ड का फोटो अपलोड करेंगे, सेल्फी अपलोड करेंगे, बस अपना प्रोफाइल काफ़ी आसानी से इसी एप्लीकेशन पर बन जाएगा। उसके बाद लोन लेने के लिए ये जो एप्लीकेशन है अपना क्रेडिट स्कोर को चेक करते हैं और अगर आपके पास कोई वैलिड इनकम प्रूफ है तो स्टेटमेंट अपलोड करने का एक ऑप्शन आता है, उसी जगह पर आप लोग अपना बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट अपलोड कर देंगे। अगर कोई इनकम अपना बैंक खाता पर क्रेडिट होता है वो शो हो जाएगा एंड उसके मुताबिक आपको कुछ ना कुछ अमाउंट का लोन मिल जाएगा। जैसे कि मेरे केस पर छः हज़ार रुपीज़ तक का लोन मिल सकता है, इस जगह पर साफ तौर पर मेंशन है। मैं गेट my loan ये जो ऑप्शन है इसके ऊपर मैं क्लिक करता हूं। एंड गाइज ये जो एप्लीकेशन है मैं किसी को रिकमेंड नहीं कर रहा हूं क्योंकि इस एप्लीकेशन का कुछ ऐसा चार्जेस है जो कि बहुत ही ज़्यादा है।
ठीक है। एंड इस जगह पर मैं छः हज़ार रुपीज़ तक का लोन ले सकता हूँ। मैं मेरे अकॉर्डिंग कम या फिर ज़्यादा कर सकता हूँ। मैं फ़िलहाल इसको 6000 पर रहने देता हूँ और मुझे टीन मिल रहा है तीन मंथ का, यानी नब्बे दिन का। और मैं मेरा बैंक अकाउंट का स्टेटमेंट अपलोड किया था, इसलिए ज़्यादा अमाउंट का मिला है। अभी मैं सबमिट पर क्लिक करता हूँ एंड इस जगह पर देख लीजिए एक ऑर्डर कंफर्मेशन का स्क्रीन आ जाता है। ऊपर में बताया गया है छः हज़ार रुपीज़ का लोन जिसका टेन्योर मिल रहा है 90 डेज़ का एंड मेरा अकाउंट पर क्रेडिट होगा पाँच हज़ार छः सौ छियालीस रुपीज़, क्योंकि प्रोसेसिंग फ़ी और जीएसटी काट लिया जाएगा तीन सौ चौरानवे रुपीज़ और मुझे इंटरेस्ट चुकाना पड़ेगा चार सौ बत्तीस रुपीज़। लेकिन गाइज ये देख के ही लोन के लिए अप्लाई करना नहीं चाहिए, क्योंकि नीचे एक ऑप्शन है डिटेल्स ऑफ ईच इंस्टॉलमेंट, कब कितना ईएमआई पे करना पड़ेगा उसके बारे में एक स्ट्रक्चर बताया गया है, ठीक है। जैसे कि मेरा फर्स्ट ईएमआई बनेगा अट्ठाईस सौ बिरानब्बे रुपीज़ का, सेकंड बनेगा अट्ठाईस सौ बत्तीस रुपीज़ का और थर्ड ईएमआई बनेगा अट्ठाईस सौ बत्तीस रुपीज़ का। अभी मैं थोड़ा सा चलूँ मेरा कैलकुलेटर पर, अट्ठाईस सौ बिरानब्बे रुपीज़ का फर्स्ट एंड सेकेंड है अट्ठाईस सौ बत्तीस रुपीज़ एंड थर्ड है अट्ठाईस सौ बत्तीस, मतलब आठ हज़ार पाँच सौ छप्पन रुपीज़ मुझे रीपेमेंट करना पड़ेगा। अभी सोच के देखिए मेरा अकाउंट पर क्रेडिट कितना हो रहा है, पाँच हज़ार छः सौ छियालीस रुपीज़, लेकिन मुझे रिपेमेंट करना पड़ेगा आठ हज़ार पाँच सौ छप्पन रुपीज़, जो कि काफ़ी ज़्यादा है, वो भी सिर्फ और सिर्फ तीन महीने के लिए। अभी इसका जो इंटरेस्ट रेट है ये भी तो चार सौ बत्तीस रुपीज़, तो उस हिसाब से इतना ज़्यादा अमाउंट होना नहीं चाहिए, लेकिन कहाँ से आ रहा है। मैं फिर से डिटेल्स ऑफ इंस्टॉलमेंट ये जो ऑप्शन इसके ऊपर क्लिक करता हूँ। फर्स्ट ईएमआई का जो लोन अमाउंट है दो हज़ार चालीस रुपीज़, इंटरेस्ट लगेगा एक सौ चौवालीस रुपीज़, लेकिन गाइस इसका जो सर्विस फी है छः सौ रुपीज़ और जीएसटी लग रहा है एक सौ आठ रुपीज़ का। तो ये जो सर्विस फी प्लस जीएसटी ये मुझे एक्स्ट्रा पेमेंट करना पड़ रहा है। सेकंड पर भी सेम वही चीज़ें हैं, लोन अमाउंट है उन्नीस सौ अस्सी रुपीज़, इंटरेस्ट है एक सौ चौवालीस रुपीज़, सर्विस फी फिर से छः सौ रुपीज़ एंड जीएसटी एक सौ आठ रुपीज़। मतलब ये जो एप्लीकेशन है सर्विस फी ले रहा है, ऐसे भी सर्विस फी लेना नहीं चाहिए, और लेना चाहिए तो थोड़ा बहुत होता तो अलग बात है, लेकिन छः सौ रुपीज़ सर्विस फी लगा रहा है, मतलब टेन परसेंट, क्योंकि मुझे लोन मिल रहा है छः हज़ार रुपीज़ का और ये लोग हर एक इंस्टॉलमेंट के ऊपर छः सौ रुपीज़, छः सौ रुपीज़, छः सौ रुपीज़ करके सर्विस फी लगा रहा है, मतलब लगभग टेन परसेंट, उसके साथ साथ जीएसटी भी है। मैं लोन अमाउंट का अगर थोड़ा सा घटा देता हूँ, मतलब कम कर लेता हूँ, चलिए मैं यहाँ पर दो हज़ार पर रहने देता हूँ, दो हज़ार पर भी ये सर्विस फी लागू होगा, फिर से दो सौ रुपीज़ का सर्विस फी। इसका जो लोन अमाउंट है वो तो चुकाना ही पड़ेगा, इंटरेस्ट है वो भी तो चुकाना पड़ेगा, साथ में इसका जो सर्विस फी है जो कि टेन परसेंट का लेते हैं, क्योंकि मैं दो हज़ार पर फिल्टर किया हूँ इसलिए दो सौ रुपीज़। अगर मैं इसको सीधा छः हज़ार पर फिल्टर करता हूँ तो आ, आ जाएगा छः सौ रुपीज़, उसके साथ साथ जीएसटी भी लागू है।
यानी हर एक इंस्टॉलमेंट के ऊपर टेन परसेंट का जो सर्विस फ़ी है ये आप लोगों को पे करना पड़ेगा। और अभी ये जो टेन परसेंट का कैलकुलेशन है, अपना जो प्रिंसिपल अमाउंट है, मतलब जितना अमाउंट का लोन सेंक्शन हो रहा है उसका टेन परसेंट, जो कि सच में यार बहुत ही ज़्यादा है। तो इतना ज़्यादा सर्विस फ़ी अगर कोई एप्लीकेशन ले रहा है तो मैं आप सबको रिकमेंड तो नहीं करूंगा, क्योंकि लोन मिल रहा है छः हज़ार रुपीज़ का और रिपेमेंट करना पड़ रहा है कितना, साढ़े आठ हज़ार रुपीज़ का, सिर्फ और सिर्फ तीन महीने के लिए। तो सबसे रिक्वेस्ट भैया, इसी एप्लीकेशन से आप लोग लोन मत लीजिए। ये एप्लीकेशन आरबीआई का गाइडलाइन सच में फॉलो करते हैं या फिर नहीं, मैं पूरा का पूरा कंफर्म नहीं हूँ, लेकिन जैसे भी हो इंटरेस्ट रेट इसका कम है, प्रोसेसिंग फ़ी भी कम है, लेकिन इसका सर्विस फ़ी बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए मैं किसी को ये एप्लीकेशन रिकमेंड नहीं करूंगा। अगर आप लोग अच्छा एप्लीकेशन से लोन लेना चाहते हो, वीडियो का डिस्क्रिप्शन पर लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पर क्लिक कीजिएगा, अलग अलग एप्लीकेशन शो हो जाएगा। अभी जिस एप्लीकेशन से आप लोग लोन लेना चाहते हो वो ऐप्स के ऊपर क्लिक करेंगे, एप्लीकेशन को अपना डिवाइस पर इंस्टॉल करेंगे और लोन के लिए अप्लाई करेंगे। PayRupik application को कुछ दिन यूज़ करते हुए जो एक्सपीरियंस मिला, जो नॉलेज मिला, वही मैं आप सबके साथ शेयर कर चुका हूं। आगे अपना क्या कुछ एक्सपीरियंस है या फिर अपना क्या कुछ राय है मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। सो गाइस बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। बहुत जल्दी मिलेंगे इस प्रकार का नया शानदार और कमाल एपिसोड के साथ। आज के लिए गाइस बाय बाय।